हेलो एवरीवन, जय हिंद। My name is Rahul Parmar. बेटा, इंडियन आर्म्ड फोर्स को ज्वाइन करने के हमारे पास दो तरीके होते हैं। एक, या तो हम नेशनल डिफेंस एकेडमी का एग्जाम क्रैक करने के बाद चले जाएं, या फिर कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज का एग्जाम क्रैक करने के बाद हम इंडियन आर्म्ड फोर्स को सर्व कर सकते हैं एज एन ऑफिसर। अब कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी एज छोटी होती है, जो ट्वेल्थ पास आउट होते हैं या फिर ट्वेल्थ रनिंग होते हैं, वो या तो एनडीए के थ्रू इंडियन आर्म्ड फोर्स को ज्वाइन करते हैं, बट वो बच्चे जो ग्रेजुएट हो जाते हैं या फिर जिनका ग्रेजुएशन का लास्ट ईयर होता है, वो कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज के थ्रू आर्म्ड फोर्स को ज्वाइन करते हैं। आज इस सेशन के अंदर हम बात करेंगे कि CDS यानी कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज की प्रिपरेशन इन लास्ट के साठ दिनों में, जो लास्ट सिक्सटी डेज बचे हैं, इसमें हम कैसे करें। देखो, हम लोगों ने पूरे छह महीने से पढ़ रहे हैं, हमने सारे सब्जेक्ट्स पढ़े, सारे सब्जेक्ट्स के क्वेश्चन लगाए जो भी आपको आपके टीचर्स ने प्रोवाइड किए, बट इन अंतिम दिनों में हमें कुछ सिलेक्टिव टॉपिक्स के साथ आगे बढ़ना है हर सब्जेक्ट के अंदर। तो आज हम उन्हीं सारे टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा हमारे एग्जाम को पैटर्न को जानेंगे और ये जानेंगे कौन से टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चंस आते हैं जो कि इंपॉर्टेंट हमारे सब्जेक्ट्स भी होते हैं, या फिर किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के कौन से टॉपिक से ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। चलिए बात करते हैं। तो CDS की एग्जाम किस तरह से होती है? Written exam pattern for IMA, INA and AFA. अगर आप Indian military academy, Indian naval academy या फिर एयरफोर्स एकेडमी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको मैथमेटिक्स, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स, इंग्लिश और जनरल नॉलेज तीन पेपर देने पड़ेंगे। बट अगर आप आर्म्ड फोर्स को ज्वाइन करना चाह रहे हो CDS एंट्री के थ्रू, वो भी ओटीए के थ्रू है ना, ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी के थ्रू, अब उसके लिए आपको इंग्लिश और जनरल नॉलेज सिर्फ ये दोनों पेपर देने पड़ेंगे। अच्छा, अंतर क्या है सर इसमें और इसमें अंतर क्या है? इसमें आपका परमानेंट कमीशन होता है और इसके अंदर एसएससी यानी शॉर्ट सर्विस कमीशन होता है। ऐसा नहीं है आपकी पोस्ट सेम होगी, बस कमीशन का अंतर रहेगा। ठीक है, आइए आगे डिस्कस करते हैं। ये हमारी एग्जाम का क्वेश्चन रहेंगे, कितने आएंगे, कितने मार्क्स के और क्या-क्या ड्यूरेशन रहेगा। जैसे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आईएमए के लिए, है ना। तो आईएमए के लिए हमें तीन पेपर देना है। पहला पेपर इंग्लिश का, दूसरा जनरल नॉलेज का और तीसरा एलिमेंट्री मैथमेटिक्स का। इंग्लिश का पेपर दो घंटे का होगा, एक सौ बीस क्वेश्चन होंगे और हर आपका पूरा पेपर सौ नंबर का रहेगा। ठीक है, same goes with general knowledge, दो घंटे का पेपर, एक सौ बीस क्वेश्चन और सौ नंबर का पेपर। थर्ड एलिमेंट्री मैथमेटिक्स का जो होगा, दो घंटे का पेपर, सौ, सौ क्वेश्चन और एक सौ, सौ क्वेश्चन रहेंगे, सॉरी सौ क्वेश्चन रहेंगे और सौ ही मार्क्स का रहेगा। इसमें एक सौ बीस, एक सौ बीस रहेंगे और इसमें सौ रहेंगे। बट अगर आप ओटीए के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको मैथमेटिक्स का पेपर नहीं देना, आपको सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश और जनरल नॉलेज का देना है। अब ये तो वो मार्क्स रहे कि अगर हमने सही किया कोई सा भी क्वेश्चन जो हमें आता था उसको हमने सही किया तो ये मार्क्स हमें मिलेंगे। बट अगर कोई क्वेश्चन हमें नहीं आता और हमने उसे गलत टिक कर दिया तो कोई दिक्कत तो नहीं होगी? ऐसा नहीं है, दिक्कत होगी। क्या दिक्कत होगी आइए जानते हैं। अगर आप कोई से भी क्वेश्चन को गलत टिक कर देते हो तो वहां पर नेगेटिव मार्किंग भी अवेलेबल है, मतलब वहां पर मेंशन की गई 0.33। तीनों में ही अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हो तो 0.33 मार्क्स का रिडक्शन आपको हो जाएगा, जो कि अल्टीमेटली आपको मेरिट लिस्ट में पीछे ला देगा। तो हमेशा याद रखना, जिस क्वेश्चन के लिए आप 100% श्योर हो कि हाँ मुझे ये आता है, उसी क्वेश्चन को टिक करना। जो क्वेश्चन नहीं आता है या फिर आप कंफ्यूज्ड हो, दो बार सोच लेना, बट गलत टिक लगा के मत आना, क्योंकि अगर आपने ज्यादा गलत टिक लगाए तो आपका जो सही से जो नंबर मिला उसका कोई मायना नहीं रहेगा। इस चीज का विशेष ध्यान रखना। अब कैसा रहा है CDS का पैटर्न, आइए जानते हैं। 2018 से लेकर के 2022 तक जो साइंस है, साइंस से 2018 में 30 से 32 सवाल पूछे गए थे, 2019 में वही 34 सवाल पूछे गए। फिर इसके बाद 2020 में साइंस थोड़ा सा रिड्यूस कर दिया था। उसके बाद 2021 और 2022, मतलब आपको हर साल लगभग 30 से 28 से 30, एक एवरेज निकाले तो 28 से 30 तक क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं। मतलब साइंस में आपका बायोलॉजी, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री, इन तीनों के ऊपर आपको विशेष ध्यान देना है। आप इन तीनों को बेसिकली मैं आपको बताऊं तो नवीं और दसवीं की एनसीईआरटी पढ़ के जय हिंद कर सकते हो। अगर नहीं बेटा तो आपको जो भी आपके टीचर्स ने पढ़ाया वो, और साथ ही साथ आज जो टीचर्स ने मेंशन की है टॉपिक, अगर आप इन टॉपिक को भी करते हो तो ये वाला पोर्शन हमारा कवर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हिस्ट्री। हिस्ट्री के अंदर 2018 में 17 क्वेश्चन पूछे गए थे, 2019 में 18 क्वेश्चन, 2020 में भी सेम गोस 18, 21 और 22 में 20 और 21 क्वेश्चन पूछे गए। मतलब इसमें 20 से लेकर के तो 22 क्वेश्चन तक हमें दिखाई दे रहे हैं। इतने क्वेश्चन आपसे हिस्ट्री के अंदर पूछे जाते हैं। I suggest you to go with NCERT, go with the notes of teacher, go with the DPP जो कि आपको क्लास के अंदर प्रोवाइड की जा रही, और कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जिनके साथ हम बात करेंगे। आगे आता है पॉलिटी। पॉलिटी के अंदर 2018 में 20 क्वेश्चन पूछे गए थे, 2019 में काफी रिड्यूस हो गया, दैट इज 10 क्वेश्चन, 2020 में 17 क्वेश्चन, 2021 में 18 और 2022 में अगेन 19। तो मतलब रेशियो हम देखें तो 17 से 20 के बीच में आ रहा है। इतने क्वेश्चन हमें पॉलिटी से पूछे गए हैं। तो पॉलिटी में जो भी चीजें आपको कराई गई, आप ध्यान से समझ जाओ सब्जेक्ट का वेटेज किस प्रकार से रहेगा। अब ज्योग्राफी की बात कर ले। अब ज्योग्राफी में आपको 18 के अंदर 19, 19 के अंदर 21 और 2020 के अंदर 17, 2021 के अंदर 18 और 2022 के अंदर 19। अब ये प्लस 4 क्वेश्चन इन्वायरमेंट के। तो इस तरह से देखा जाए तो हर बार आपसे 23 24 23 24 क्वेश्चन ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट से जुड़ के आ जाते हैं। ये आपका ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट का हो जाएगा। अब इससे क्या चीज जरूरी है वो मैंने आपको विक्रांत के अंदर भी पढ़ाया है, वो मैंने आपको विराट के अंदर पढ़ाया है, और उसमें भी क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो मैं आज आप लोगों को बता दूंगा। इसके बाद गोज विद इकोनॉमिक्स। तो इकोनॉमिक्स के लिए 19 क्वेश्चन, 21 क्वेश्चन, 17 क्वेश्चन, 18 क्वेश्चन और अगेन 19 क्वेश्चन। इस तरह से 18 से 2022 तक का रेशियो रहा है। सॉरी, 9 क्वेश्चन पूछे गए थे 2022 में, मतलब काफी ज्यादा रिड्यूस कर दिया था इकोनॉमिक्स को। ओवरऑल एवरेज की बात करें तो 15 से लेकर के 17 क्वेश्चन का आ रहा है किसका, इकोनॉमिक्स का। इतने क्वेश्चन आपसे इकोनॉमिक्स के अंदर पूछे जाते हैं। इसके बाद करंट अफेयर, तो करंट अफेयर में 19 क्वेश्चन, 26 क्वेश्चन पूछे गए थे 2019 में और 22 में पूछे गए थे 21 क्वेश्चन, मतलब बहुत ज्यादा क्वेश्चन भी पूछे गए हैं। तो करंट अफेयर के ऊपर हमें विशेष ध्यान देना है। जो भी आपका तरीका है उस तरीके से आप करंट अफेयर पढ़े, बट करंट अफेयर और उसको स्टैटिक से जोड़ ले। फॉर एग्जाम्पल, अगर साइक्लोन आ रहा है, एक एग्जाम्पल दे रहा हूं बस, साइक्लोन आ रहा है, साइक्लोन नाम मिचोंग है, आपसे वो पूछ सकते हैं कि मिचोंग साइक्लोन का नाम किसने दिया, आप बता दोगे म्यांमार ने नाम दिया, बट अगर मिचोंग साइक्लोन क्यों आया बे ऑफ बंगाल के अंदर, तो हमें ज्योग्राफी के साथ कनेक्ट करना पड़ेगा। तो आपका करंट उसको स्टैटिक्स या फिर ट्रेडिशनल सब्जेक्ट से जोड़ना, ये आपको आना चाहिए और यही डिमांड करता। देखो, अगर एनडीए की बात होती तो एनडीए के अंदर करंट के क्वेश्चन सिंपल होते, सिंपल मतलब करंट्स मतलब ओशन करंट्स की बात नहीं कर रहा हूं, करंट अफेयर की बात कर रहा हूं। तो करंट्स के क्वेश्चन सिंपल होते, directly person in news, people, person, book, है ना, ऑथर, इन चीजों से पूछते हैं। बट CDS के अंदर वो रिलेट करते हैं, not even current and statics but one subject with another, एक सब्जेक्ट को दूसरे सब्जेक्ट के साथ जोड़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक क्वेश्चन मैंने आपको बताया था, आर के मेंदू एक साइट थी जो कि पांड्या रूलर्स की थी। अब यह पूछा गया था कि आर के मेंदू जो साइट थी, जो एंशिएंट टाइम में पांड्या रूलर्स यूज करते थे ट्रेड के लिए, सी ट्रेड के लिए, वो कौन सी कोस्ट पर आती है? कोरोमंडल के ऊपर, नॉर्दर्न सरकार के ऊपर, उत्कल के ऊपर या फिर मालाबार के ऊपर। अब आपको पता होना चाहिए दोनों ही सब्जेक्ट, तो याद रखना यही है CDS. इसीलिए मैं इसको बहुत रेप्यूटेटेड इंस्टीट्यूट मानता हूं एग्जाम के लिए। एकदम सटीक क्वेश्चन, प्रॉपर क्वेश्चन और सारे क्वेश्चन का एक स्टैंडर्ड होता है। ठीक, आगे जाएंगे, स्टैटिक जीके से आपको 2, 1, 11, 3 इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं जिसके अंदर स्टैटिक चीजें होती, कोई पर्टिकुलर चीज पूछ ली एकदम से। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता दूं, स्टैटिक, एकदम स्टैटिक का पार्ट, वो किताब तब लिखी गई थी, किसने लिखी थी, है ना, इस तरह के क्वेश्चन स्टैटिक के अंदर आ जाते हैं। और डिफेंस रिलेटेड चीजें भी आपकी, अच्छा डिफेंस रिलेटेड जितनी भी चीजें वो आपके करंट अफेयर में कवर हो जाती है। इसके अंदर क्या होता है, जो मिलिट्री एक्सरसाइज होती है जो हम कंडक्ट करते हैं, हम हमारी आर्म्ड फोर्स के अंदर कोई नए इक्विपमेंट को लाते हैं या फिर कोई नई चीजें लेकर के आते हैं आर्म्ड फोर्सेस के अंदर, वो सब डिफेंस वाले पार्ट के अंदर आएगा। तो ये हमारा एनालिसिस रहा था 2018 से लेकर के 2022 तक का। आगे बढ़ते हैं, अब टॉपिक वाइज देखते हैं। पहले इंग्लिश का देख लेते हैं, इंग्लिश में किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए। देखो बेटा, 10-10 क्वेश्चन आप नॉर्मली भी चल सकते हो, 10-10 क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। जितने भी टॉपिक यहां पर मेंशन है ना, मैं आपसे सजेशन भी देता हूं आपको, आपसे रिक्वेस्ट भी करता हूं कि आप इंग्लिश के ऊपर बहुत ज्यादा ध्यान दें। और अगर आप आईएमए ज्वाइन करना चाहते हैं, है ना, तो आप मैथमेटिक्स के ऊपर भी इंग्लिश जितना ही ध्यान दें, है ना। ये दो सब्जेक्ट आपकी नैया पार लगा देंगे, बाकी जो जनरल नॉलेज है वो आपकी पतवार को बूस्ट कर देगा। बट ये दोनों ऐसे सब्जेक्ट है कि अगर इन दोनों में गलती हुई मतलब नाव में छेद हो जाएगा, और नाव में छेद हो गया तो फिर आप कितनी ही तेज अपनी पतवार चलाओ कोई मतलब नहीं, उतना ही तेज पानी ऊपर चढ़ेगा। आपको क्या कवर करना, इंग्लिश, आई रिपीट, आप सभी लोग मेरे भाई बहन जैसे हो, हम क्लास के अंदर बहुत अच्छे दोस्त हैं, सभी सभी लोगों को मेरा सजेशन है क्या इंग्लिश के ऊपर और मैथमेटिक्स के ऊपर हमें बहुत ज्यादा फोकस करना है। कौन कौन से टॉपिक्स आते हैं? Reading comprehension, synonyms, sentence completion, ordering of words, cloze composition, preposition and determiners, ordering of sentence, word meaning, fill in the blanks, usage of paired words, spotting errors. इस तरह की चीजें आपको एग्जाम के अंदर मिल जाएगी। देखो सेपरेट पेपर है तो हर तरह के क्वेश्चन आपसे पूछने की कोशिश करेंगे, हर तरह के क्वेश्चन आपसे पूछेंगे। और टोटल हमको पता है पेपर भी बड़ा होता, हर तरह से वो आराम से आपसे 10 से 12, 10 से 12 उठा सकते हैं। अब जैसे यहां पर क्लोज कंपोजिशन के अंदर 15-15 पूछे गए तो हम इसके ऊपर ज्यादा ध्यान दें। स्पोर्टिंग एरर्स में तो 20-20 तक चले गए, बट गए कब थे, 19 और 18 में। हो सकता है 6 साल बाद चीजें बदल दे, है ना, 24 में आकर के चीजें बदल दे, तो हम इस वाले पोर्शन के ऊपर भी हमें जरूर जाना स्पोर्टिंग एरर के साथ साथ। तो this is for the English. Next mathematics की बात करते हैं तो मैथमेटिक्स के अंदर जैसे मेंसुरेशंस, तो मेंसुरेशन से 18 के अंदर 13 पूछे गए थे, वहीं 21 के अंदर इसके अंदर बढ़ा करके 19 क्वेश्चन पूछ लिए गए थे। तो इस तरह से मेंसुरेशन, ज्योमेट्री एक लाइन चलती आ रही है 11 11 11 की, बट पहले 19 20 19 और 18 में वहां से 20 और 21 क्वेश्चन पूछे गए थे, मतलब अच्छे क्वेश्चन आते हैं। अलजेब्रा 5 19 10 12, देखो मैं आपको सही बताऊं ना बेटा, आप इसे स्किप नहीं कर सकते। उन्होंने एक बार 5 पूछा बट दूसरी बार उन्होंने 19 पूछ लिया, तो अवेयर रहना है, ऐसा नहीं है हम मतलब किसी भी हाल में इसकी कम पढ़ाई नहीं कर सकते ये सोच के कि अरे अलजेब्रा से कम नहीं आए यार, एक बार 5 आए तो क्या हुआ, अगली बार पिछली बार उन्होंने 19 पूछ लिए थे। तो इस तरह से थोड़ा सा ध्यान रखना है। नंबर सिस्टम के ऊपर 10 9 20 17 13, ठीक है। प्रॉफिट एंड लॉस के ऊपर 6 3 1 4, यहां पर से वेटेज कंपेरेटिवली कम है बट ये इजी होता है, तो इसको आप अच्छी से फिर भी कर सकते हो। फिर इसके बाद अगला आ जाएगा वेन डायग्राम। वेन डायग्राम के ऊपर से 2022 में 4 पूछे गए, उससे पहले गायब था, आप इसके साथ भी थोड़ा लीनियंसी शो कर सकते हो। इसके बाद आ जाएगा आपका सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट, 4 क्वेश्चन 4, फिर उसके बाद 2 2 2 1, मतलब ठीक है। फिर टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस 5 3 6 8 ओके है ये भी। टाइम एंड वर्क 2 2 5 4 4, ठीक। ट्रिग्नोमेट्री से 18 15 12 10 13, इसके ऊपर विशेष ध्यान दे बेटा।
ट्रिग्नोमेट्री से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, साइन थीटा, कोस थीटा, है ना, टेन थीटा, हर चीज आप कीजिए। फिर मिसलिनियस से कितने पूछे गए, ये देखिए 24 से 26, फिर उसके बाद है तो 17, फिर 18, फिर 18, फिर 15, इतने क्वेश्चन पूछे। ये 2 टू 4 मैंने 6 जोड़ दिया था, 2 से 4 मतलब 2 से 4 के बीच में 3 भी हो सकता या फिर 4 या 2 हो सकता, 1 से लेकर के 2 भी हो सकता और 3 भी हो सकता। So this is for the mathematics. इतने क्वेश्चन हमसे अभी तक पूछे गए हैं इस तरह से। दो इंपॉर्टेंट चीज थी वो मैंने आप लोगों को बता दी। अब आगे बढ़ते हैं, अगला हम डिस्कस कर लेते हैं हमें किन किन टॉपिक्स के ऊपर विशेष ध्यान देना। सबसे पहले हम I M A, I N A यानी मैथमेटिक्स के लिए चलेंगे, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स के लिए। सबसे पहले आपको ध्यान देना नंबर सिस्टम के ऊपर। याद रहे, इसको आप अपने दिमाग में रख लो। एक और याद रखना, मुझे सर ने बताया, जो आपके सर थे उन्होंने बोला सर कभी भी क्वेश्चन रिपीट नहीं होते बट कॉन्सेप्ट्स हमेशा रिपीट होते। डिजिट कैसे ही वो सेम कर देंगे मैथमेटिक्स के अंदर, नहीं करते, बट जो कॉन्सेप्ट लास्ट क्वेश्चन के अंदर था, प्रीवियस क्वेश्चन के अंदर, वही क्वेश्चन आपके नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर भी वही सेम कॉन्सेप्ट हो सकता है। तो आपको कॉन्सेप्ट्स के ऊपर काम करना, फॉर्मूले को लर्न कर लो और फॉर्मूलाज की प्रैक्टिस करो। जितने ज्यादा फॉर्मूले की प्रैक्टिस करोगे आप उतना ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा for mathematics. Number system, algebra, geometry, mensuration, trigonometry, statistics, time and work, speed and distance, in particular topics के ऊपर आप लोगों को बेहतरीन और विशेष ध्यान देना है और आप लोग कर सकते हो, है ना। अगर आप ओटीए के लिए हो तो आपको इन चीजों से कोई मतलब नहीं, but if you are for the IMA and INA, है ना, एएफए, अगर आप इस चीज के लिए परस्यू कर रहे हो परमानेंट कमीशन के लिए, तो डेफिनेटली आपको इन चीजों को टारगेट करना पड़ेगा। और टारगेट सिर्फ नहीं करना, हमें क्या करना है, हमें जितने ज्यादा हो सके उतने ज्यादा क्वेश्चन लगाना, जितना एज मच एज पॉसिबल, क्योंकि लास्ट के 60 दिनों में क्या ही करोगे आप, बहुत ज्यादा, सबसे ज्यादा एक ही काम करोगे, प्रश्न लगाओगे, लगाओ खूब क्वेश्चन। फिर इसके बाद आप इंग्लिश की बात करें तो एंटोनिम, सिनोनिम्स, 10-10 क्वेश्चन रोज लगाओ, रोज लगाओ 10-10 क्वेश्चन। और मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ 10 लगाकर छोड़ दिया, अगर आपके पास टाइम है तो ज्यादा भी लगाओ, बट मिनिमम 10 तो लगाओ, 10 नए वर्ड्स जानो, है ना, एंटोनिम, सिनोनिम्स। अब इन्हीं का जो एंटोनिम ढूंढे उनका सिनोनिम भी ढूंढ लो, तो ये 10 के 20 तो वहीं हो जाएंगे, है ना। तो antonym, synonyms, idioms and phrases, मुहावरे, लोकोक्ति, क्लोज टेस्ट अभी देखे थे हम, ordering of sentence, reading comprehension, grammar revision and question practice daily with revision, ठीक है। ग्रामर का रिवीजन करना, क्वेश्चन प्रैक्टिस करना डेली और उनका रिवीजन भी करना, स्पॉटिंग एरर्स, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज है जिनके साथ आपको आगे जाना है फॉर इंग्लिश। दोनों ही मेन हमारे लिए गढ़ था, हमारे लिए पिलर था हमारी। देखो मैं आपको कुछ बच्चों की बात बताता हूं जो सिलेक्ट हुए हैं, है ना, जिनसे मेरी बातचीत हुई थी, उन्होंने मुझे यही बताया कि सर हमने फोकस किया था इंग्लिश के ऊपर बहुत ज्यादा। क्यों? क्योंकि अगर वो आईएमए दे रहे तो भी इंग्लिश आएगी, अगर वो ओटी दे रहे तो भी इंग्लिश आएगी। तो इंग्लिश के ऊपर उन्होंने थोड़ा सा ज्यादा फोकस किया था। आप करो, सबसे बढ़िया चीज है ये एक लैंग्वेज है, डरो मत, रीडिंग करो, जितनी ज्यादा कर सकते हो उतनी ज्यादा रीडिंग करो, जितने ज्यादा क्वेश्चन लगा सकते हो उतने ज्यादा क्वेश्चन लगाओ, दैट विल हेल्प यू। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट विथ फिजिक्स। तो फिजिक्स के अंदर आपको काइनेमेटिक्स, मोशन, दूसरा न्यूटन्स लॉ 1 2 3, उन लॉज से रिलेटेड क्वेश्चन, सर ने बोला कि उनसे रिलेटेड क्वेश्चन और उनके जो फॉर्मूले उनको ध्यान रखना है। Work, power and energy, gravitation, gravitation के बाद यहां पर एक वो टिक कैसे लगाते हैं, एक मिनट, हम्म, यहां पर ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशन के बाद आपका आ जाएगा प्रेशर, ठीक है, हम्म, ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशन के बाद प्रेशर, प्रेशर के बाद मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ फ्लूइड, इस चीज के ऊपर आपको ध्यान देना है, फ्लूइड के mechanical, uh, property, fluid and solid की, बाकी थर्मल प्रॉपर्टी ऑफ सोल-, अ, सॉलिड, इन चीजों के ऊपर ध्यान देना। अगर आप प्रेशर फिजिक्स के अंदर अच्छा पढ़ते हो तो प्रेशर आपको अप्लाइड फॉर्म यानी जियोग्राफी में भी काम आएगा। फिर हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स, ठीक है, sound and waves, current and electricity, optics जो कि लाइट, यहां से ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, इन्हीं टॉपिक को आपको कवर करना है। गो विद एनसीईआरटी, नाइन्थ और टेंथ के एनसीईआरटी उठाओ, खत्म कर डालो, एकदम रेडी रहो, बिल्कुल नहीं सोचना है और ना टेंशन लेना है। इसी तरह से हमको फिजिक्स को आगे रखना। अगला आ जाता है आपका ज्योग्राफी। अब ज्योग्राफी को किस तरह से करना, देखो मैं बताता हूँ। All concepts of physical geography, physical geography के अंदर जो भी चीजें मैंने आपको बताई, याद रखो, अगर आपको टेक्टोनिज्म बता रहा तो कंप्रेशन, टेंशनल क्या बनता है क्या नहीं बनता, रोक से कौन सी रोक किससे बनती है, क्या होता है, ठीक है। फिर इसके बाद जब मैंने आपको कोरियोलिस फोर्स पढ़ाया, वो प्रेशर बेल्ट्स में विंड्स का मूवमेंट, ओशियन करंट्स में पर्टिकुलर डायरेक्शन में, तो फिजिकल ज्योग्राफी के कॉन्सेप्ट उनके ऊपर ध्यान देना। रॉक्स मोस्ट इंपॉर्टेंट, हर बार पूछा जाता रॉक से कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, मेटामॉर्फिक, जियोमॉर्फिक, मेटामॉर्फिक, इग्नियस और सेडिमेंट्री, इसका जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस है ना, endogenic, endogenic, exogenic, insolation. Insolation के अंदर याद रखना रेस से क्वेश्चन आते हैं, जो मैंने आप लोग को बताई थी ना, रेस से क्वेश्चन आते हैं और बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। अब रेस में gamma rays, alpha rays, gamma rays, X rays, ultraviolet, visible, infrared, microwave, radio wave, इनके ऊपर pressure belts and wind, winds का उठना, दूसरी जगह जाना, फिर उसके बाद अलग अलग विंड्स चलना, इसके अंदर इंक्लूड कर लेना जेट स्ट्रीम और जियोस्ट्रोफिक विंड्स को भी, क्योंकि ये जब वेस्टर्न डिस्टर्बेंस होगा तो इंडियन मानसून को इंपैक्ट करेंगे। मैं अलग से भी ये बता चुका हूं आपको। फिर वाटर स्टेट, अब वाटर जो होता है किस किस तरह से पाया जाता है, अब इसके अंदर सारा ध्यान रखना आप लोग को। वाटर साइकिल जो होती है, प्रेसिपिटेशन, कंडेंसेशन, ह्यूमिडिटी, किस फॉर्म में वाटर अवेलेबल है, साइक्लोन को पढ़ना है, वर्ल्ड क्लाइमेटिक रीजन के अंदर स्पेशल फोकस करना ग्लास, ग्रासलैंड के ऊपर और उन वेजिटेशन के टेम्परेचर के ऊपर जो मैंने आप लोगों को बताए थे। ओशन करंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सभी लोग जानते हो, तीनों ओशन के करंट्स, उन करंट्स का इंपैक्ट और उन करंट्स का जैसे कि एल नीनो इंपैक्ट करता है, एल नीनो जो होता है ओशन करंट को इंपैक्ट करता है, इन चीजों के ऊपर भी ध्यान रखना। फैक्ट ऑफ इंडियन ज्योग्राफी बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब concept of physical geography and facts of Indian geography. India की फिजियोग्राफी, उत्तर से लेकर के दक्षिण तक भारत, पूरब से लेकर के पश्चिम तक। अब इसके अंदर जो जो आता है, भारत के पहाड़, भारत के पठार, भारत की खाड़ियाँ, भारत के मैदान, भारत के coastal plain, deserts, island groups, इन सभी को कवर करना फिजियोग्राफी के अंदर। ड्रेनेज सिस्टम की बात करें तो उत्तर भारत की नदियाँ, दक्षिण भारत की नदियाँ, पूरब की तरफ बहने वाली नदियाँ, पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियाँ, इन नदियों की छोटी छोटी ट्रिब्यूटरीज और इन ट्रिब्यूटरीज और मेन रिवर्स के ऊपर बने हुए डैम, डैम से उत्पन्न हुई हाइड्रोइलेक्ट्रिसिटी, ये सब एक दूसरे के साथ कोरिलेट कर जाएगा, है ना। जो इलेक्ट्रिसिटी वाला पार्ट है जो हम जनरेट करेंगे वो एनर्जी वाले कॉन्सेप्ट में भी चला जाएगा, जो मिनरल के साथ हमने पढ़ा था। फिर उस एनर्जी का इफिशिएंटली यूज, उस एनर्जी को कंजर्व करने के लिए अच्छी चीजों के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कौन-कौन से इनिशिएटिव्स लिए, जैसे उजाला योजना मैंने बताई थी, हर घर बिजली योजना, ये क्या-क्या थे, किस किस तरह से काम किया जाता, एनर्जी इफिशियंसी क्या होती, इनके ऊपर क्या काम करना। फिर इसके बाद है तो आगे बढ़ा जाएगा फॉरेस्ट के ऊपर। फॉरेस्ट में सब कुछ है ना, फॉरेस्ट वर्ड अपने आप में biosphere reserve, national park, wild life sanctuary, tiger reserve, elephant reserve, मगर प्रोजेक्ट, है ना। फिर उसके बाद है तो आपका वल्चर प्रोजेक्ट, राइनो प्रोजेक्ट, फिर उसके बाद है तो आपका cloud leopard project, Himalayan project, है ना, राइनासोर प्रोजेक्ट। जितने भी चीजें मैंने आपको ना सिर्फ फॉरेस्ट बट इन्वायरमेंट के अंदर भी पढ़ाई, पूरा पूरा ध्यान देना उनके ऊपर। सोइल एंड एग्रीकल्चर कंबाइनली लेकर के चलना। याद रखना मैंने जो United State of Department of Agriculture के थ्रू जो सोइल बताई थी बारह प्रकार की, एंडीसोल, ऑक्सीसोल, हेलीसोल, है ना, जियोलोसोल, सारी सोइल के ऊपर ध्यान देना है। जोनल, एजोनल, इंट्राजोनल, इन सारी सोइल को देखना। एग्रीकल्चर जो भी आपको बताया, जैसे क्वेश्चन ही पूछा गया था गोल्डन फाइबर किसको बोलते हैं। अब गोल्डन फाइबर जो है वो जूट को बोलते हैं, जरूरी नहीं है कि इंडियन ज्योग्राफी का है, ये जूट की कैरेक्टरिस्टिक है, तो हमें याद रखना है ये कहीं से भी आ जाता है। Mineral, energy and industry, current affair से रिलेट करके पढ़ना इसको। अगर एनर्जी से रिलेटेड कुछ नई चीज आई है उसको देख करके, फिर उसके बाद इंडस्ट्री, मैंने आपको सारी प्रकार की इंडस्ट्री बताई थी अलग अलग बेसिस पर, रॉ मटेरियल साइज, फिर उसके बाद है तो, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर, फिर उसके बाद है तो market oriented, uh, weight gaining, weight losing, इन सारी इंडस्ट्रीज को देखना, पॉपुलेशन एंड ट्रांसपोर्ट, इन सारी चीजों को हमें कवर करना है ज्योग्राफी के अंदर। और ट्रांसपोर्ट के अंदर क्या इंपॉर्टेंट रेलवे जोन, वो रेलवे जोन आप मानो ना मानो, उन रेलवे जोन को हमें कैसे करके कवर करना है, क्या करना। मैंने क्या बोला हमेशा आपको, अपने पास कंपास रखना, उस कंपास के अंदर डायरेक्शन बनाना, और डायरेक्शन बनाने के बाद सभी को प्लॉट कर लेना, सारी सारी की सारी चीजों को, कि नॉर्दर्न कौन सा, वेस्टर्न कौन सा, नॉर्थ ईस्टर्न कौन सा, वेस्टर्न कौन सा, सारी चीजों को इसी तरह से प्लॉट करना। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला जाएगा पॉलिटी। पॉलिटी में क्या करना, मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। अब मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जितने भी एक्ट्स थे, आपके रेगुलेटिंग एक्ट, आपके charter act, act of settlement, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, है ना, जितने भी एक्ट थे उनको करना। शेड्यूल मेंशन जितने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंदर है उन शेड्यूल के अंदर कही गई बात है, शेड्यूल 1, शेड्यूल 2, किसी के अंदर ट्राइब्स मेंशन है, किसी के अंदर भाषा मेंशन है, उन सभी चीजों को पढ़ना। हमारे राइट्स जो हमें प्रोवाइड किए गए हैं आर्टिकल नंबर 13, 14, 12 जहां से लेकर के तो 35 तक जो भी राइट्स दिए उन राइट्स को directive principle of state policy, DPS, मतलब राइट्स के साथ साथ राइट्स हमारे अधिकार और दायित्व जो हमारी ड्यूटीज है towards the state, towards the country, towards the nation, उन सारी चीजों के ऊपर भी फोकस करना है। Directive principle of state policy जो भी आपको सर ने पढ़ाए उनके ऊपर। पार्लियामेंट, जितना भी पार्लियामेंट में आपने जाए, पार्लियामेंट की सिटिंग, पार्लियामेंट के session, upper house, lower house, उसके जितने भी मेंबर्स होते हैं, जो भी तरीके होते हैं उनको बनाने के, अपॉइंट करने के, वो जानना है। इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है अमेंडमेंट, क्योंकि ये करंट से जुड़ जाता है, बहुत ज्यादा जुड़ता है। कौन कौन से नए नए अमेंडमेंट अब तक आए, कौन कौन से और आगे आने वाले और कौन कौन से चलते रहते। तो amendment, union and, union and state executives, जो यूनियन एग्जीक्यूटिव्स होते हैं आपके प्रेसिडेंट और ये स्टेट एग्जीक्यूटिव गवर्नर्स और ये जो भी चीजें इसके अंदर आती है उन चीजों के ऊपर आपको फोकस करना है। और जो सर ने आपको क्लास के अंदर पढ़ाया, जो डीपीपी आपको प्रोवाइड की, गो विद दैट, ठीक है। वही ज्योग्राफी के लिए अगेन आपको एक और पोर्शन बता दे रहा हूं, go with 11th class NCERT, 11th class part 1, part 2, 11th class part 1 fundamental of Indian, fundamental of physical geography, part 2 India and environment, दोनों के साथ आप जा सकते हो। अगला आ जाएगा आपका, हाँ पॉलिटी नहीं सॉरी इकोनॉमिक्स है, थोड़ा यहां पर लिखना भूल गया। तो नेक्स्ट इज योर, है ना, इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स के अंदर हमें क्या करना है, नेशनल इनकम एंड डिटर्मिनेशन, फिर inflation, unemployment, poverty, monetary policy, taxation, money and its characteristic, MSME sector, NBFC, फिर external affairs and important schemes. जो भी सर ने आपको पढ़ाई, जितनी भी स्कीम्स है, जितनी भी योजनाएं हैं, जो पेपर, एक बढ़िया चीज आती है विकास पीडिया, वहां पर भी बहुत सारी चीजें अवेलेबल हो जाती है, योजना की मैगजीन्स आती, कुरुक्षेत्र, बहुत सारा डेटा, बट हमें कंसाइज डेटा की तरफ जाना, जो भी सर ने आपको फोकस करवाया, क्योंकि हमें इन आखिरी के दिनों में चीजों को बिगाड़ना नहीं है। आगे बढ़ेंगे, अगला आ जाएगा हिस्ट्री। अब हिस्ट्री के अंदर ancient, medieval, modern and world, इन तीनों में कौन-कौन से पोर्शन हमारे रहेंगे सभी मेंशन है। एंशिएंट हिस्ट्री आपका stone age, palaeolithic, mesolithic, neolithic, फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन जो भी था, अलग-अलग साइट्स, कौन सी नदी के किनारे पर है, कौन से स्टेट के अंदर है, अगर इंडिया के बाहर है तो कौन सी कंट्री के अंदर है, अर्ली वैदिक, अर्ली और लेटर वैदिक एज, 16 के 16 ही महाजनपद, फिर उसके बाद religious movement, Mauryans, post Mauryan, pre Mauryans के पहले, मौर्यंस के बाद और मौर्यंस, गुप्ता के पहले, गुप्ता के बाद, राजपूत एज, इन चीजों के ऊपर फोकस करना एंशिएंट हिस्ट्री के अंदर।
मिडाइवल हिस्ट्री की बात करें तो मुस्लिम इन्वेजन्स जो हुए थे दिल्ली को कॉन्क्वेस्ट करने के लिए, फिर टर्क्स का हुआ था, अरब्स का हुआ था, इनने जो इन्वेजन किए थे मोहम्मद बिन कासिम ने, है ना, मोहम्मद गोरी ने, मोहम्मद गजनवी ने, महमूद गजनवी ने, तो जो भी इन्वेजन थे। फिर सल्तनत का दौर जो आपका 1206 से चालू हुआ था 1526 तक, उसमें सारी डायनेस्टी, अगर स्लेव डायनेस्टी हो, फिर उसके बाद है तो तुगलक डायनेस्टी हो, फिर लोधी डायनेस्टी हो, जो भी आपकी डायनेस्टी हो, उन सारी की सारी खिलजी डायनेस्टी, उन सभी को कंसाइज करना। मुगल एज के बारे में पढ़ना, विजयनगर एम्पायर और अदर साउथ इंडियन रूलर जो कि बहमनी सल्तनत और ये थे उनके बारे में पढ़ना। फिर Maratha, sorry Bhakti and Sufi movement को भी जानना सेम टाइम पर मिडाइवल एज के रिलीजियस मूवमेंट। फिर इसके बाद आपका मराठा, मराठा एम्पायर और मराठा एम्पायर से रिलेटेड सारी टर्म, छत्रपति शिवाजी महाराज, उनके द्वारा जितनी भी चीजें, उनके नवरत्न जो नवरत्न उनके थे या फिर नौ प्रधान, अष्ट प्रधान जो थे, सॉरी, उन चीजों के बारे में ये आपको सभी इसी के अंदर ध्यान रखना। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक हुए मिडाइवल हिस्ट्री के। Let's move towards the modern history. Advent of European, फिर जितने भी आए थे, पोर्चुगीज थे, डचेस थे, फ्रांस से आए थे, ब्रिटिशर्स थे वो। फिर उसके बाद है तो जो वॉर हमने ब्रिटिशर्स से लड़े, British policy and administration, revolt of 1857, tribal and peasant movement, जो भी संन्यासी आंदोलन जो हुए थे। उसके बाद है Indian Renaissance, Indian National Congress, moderates, extremist, revolutionary, Gandhian era, freedom India and post post independent. इन सारी चीजों को हमें ध्यान रखना है। अब इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आप जो भी लगा सको, जितने ज्यादा पीवाईक्यूएस लगाओगे, साथ ही साथ ओल्ड एनसीईआरटी जो है उन ओल्ड एनसीईआरटी के साथ आप जा सकते हो। बहुत अच्छी किताब है, that will help you very much. Moving ahead, अगला जाएगा वर्ल्ड हिस्ट्री, तो Renaissance, French revolution, American revolution, Russian revolution, industrial revolution, world war one and two, और कुछ चीजें आपके कोल्ड वॉर की। इन सारी चीजों के साथ साथ आप जा सकते हो हिस्ट्री के अंदर। अब इन चीजों से रिलेटेड आप जितने ज्यादा क्वेश्चन लगा सकते हो उतना ज्यादा आपका फायदा। देखो हमने क्या देखा, 18 से 20, 18 से 20 क्वेश्चन दिख रहे हैं ना, तो उन क्वेश्चन को अगर गेन करना है तो एनसीईआरटी एज इट इज पढ़ डालो, बहुत ज्यादा आप लोगों की हेल्प हो जाएगी। आगे बढ़ेंगे, अगला जाएगा बायोलॉजी। तो बायोलॉजी के अंदर cell biology, tissues, human physiology, plant physiology, human health and disease, vitamins and minerals, reproduction, plant and animal classification. ये बायोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि again I am telling you नवी दसवीं की एनसीईआरटी के अलावा कुछ नहीं, डोंट वरी। वो जो मैम ने आपको क्लास के अंदर पढ़ाया, साथ ही साथ उनकी डीपीपी और नथिंग, इससे ज्यादा हमें कुछ नहीं करना। आगे केमिस्ट्री के साथ चले तो केमिस्ट्री में हमको periodic table, acid base and salt, non metal, metal non metal and its compound, ठीक है, नॉन मेटल नहीं है, मेटल एंड नॉन मेटल है। Some important chemical compounds, gas law, radioactivity, chemical केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ, जो केमिस्ट्री होती है ना हमारी रेगुलर लाइफ के अंदर जो भी आप यूज करते हो, पॉलीमर्स, प्लास्टिक, इन सारी चीजों को और इनसे related question. Again go with ninth and tenth NCERT, उसके साथ अगर आप जाओगे तो आप इन सारी चीजों को कर लोगे। अब सर आपने इतने ज्यादा टॉपिक्स बता दिए, इन सारे टॉपिक्स को इन कम दिनों में कैसे कंप्लीट करें? देखो बहुत ज्यादा कम दिन भी नहीं है बेटा, साठ दिन है। पहले तो ऐसा होता था कि लगभग चार महीने ही बैच चलती थी। अब एक हम पढ़ चुके हैं, हमारे दिमाग में एक विजन है और उसी विजन के ऊपर हमें रिवीजन लेना है। हमने एक अच्छा सा प्लेटफॉर्म बना लिया है। Right now it is time to take flight, flight लेना है, है ना, टेक ऑफ करना है। तो आपको क्या करना, जितने ज्यादा मैंने टॉपिक्स बताए, जितने सारे मैंने टॉपिक्स बताए, उन सारे टॉपिक्स से जितने क्वेश्चंस आप लगा सको लगाओ बेटा। जितना आप, अब देखो मक्कारी करने का कोई सवाल ही नहीं उठता, ना टाइम है ये। आप सिर्फ और सिर्फ धुआंधार लगा के मेहनत करो, जितनी ज्यादा हो सकती उतने ज्यादा क्वेश्चन लगाओ, उतने ज्यादा कॉन्सेप्ट पढ़ो, प्रैक्टिस करो मैथ्स की, प्रैक्टिस करो इंग्लिश की, और बाकी सब्जेक्ट को रिवाइज करो back to back, back to back, बस हो जाएगा, है ना। और घबराना है नहीं। आगे जानते हैं चीजें। देखो करंट अफेयर के अंदर डिफेंस सिक्योरिटी मैंने आप लोग को बता दिया था, international relations, agreement, person, place in news, books and author, national international appointments and government scheme. अब गवर्नमेंट्स की स्कीम आपकी तीनों जगह चलेगी, वो आपकी इकोनॉमिक्स के अंदर भी आ जाएगी, वही स्कीम आपकी पॉलिटी के अंदर भी आ जाएगी और वही आपको करंट अफेयर में भी मिल जाएगी। Vikaspedia again I am telling you बढ़िया चीज है, वहां से आप पढ़ सकते हो। डेटा बहुत ज्यादा है इसलिए हम मैं उसके साथ आपको सजेस्ट नहीं करूंगा। जो भी नोट्स आपको आसिम सर ने, संजय सर ने आपको प्रोवाइड किया, आप उन नोट्स के साथ जाइए, डीपीपी लगाइए और साथ ही साथ करंट अफेयर के जितने भी क्वेश्चन आपको मिल जाए उन क्वेश्चंस को लगाइए। जो भी लेक्चर्स आपको यूट्यूब पर प्रोवाइड हो रहे हैं, जो भी मैराथन आपको फर्दर दी जाइए, उन चीजों के साथ साथ हमें आगे बढ़ना है, ठीक है। अब क्या रहेगा, देखो दिन कम है तो हमें proper planning and make small target, छोटे छोटे टारगेट बनाओ। छोटे छोटे टारगेट कैसे, जैसे छोटे छोटे टारगेट का मतलब ये नहीं कि आज एक छोटा सा टारगेट बनाया शाम तक और आज का दिन खत्म। छोटा टारगेट बनाओ छोटे वक्त के लिए, है ना। पोमोडोरो टेक्निक जो सभी लोग बोलते हैं इसके बारे में, छोटे छोटे टारगेट बनाओ, पच्चीस एक मिनट पढ़ो, पांच मिनट का आराम ले लो, फिर पच्चीस मिनट पढ़ो, पांच मिनट का आराम ले लो, तो एक घंटे में पचास मिनट पढ़ लिए, दस मिनट का आराम हो गया। ऐसे चार पांच बार करो, फिर बीस पच्चीस मिनट का आराम ले लो। इस तरह से करोगे ना तो ना तो थकोगे, ठीक है। लास्ट के दिन है, कुछ टाइम पे फोन, सोशल मीडिया सब कुछ अवॉइड कर दो, किसी ग्रुप के अंदर मैसेज करना कुछ नहीं। अभी हमारा एक ही मकसद है और वो है हमें पढ़ना है, जी जान से पढ़ना है, दिल खोल के पढ़ना है, पढ़ना है जीतने के लिए, पढ़ना है जीवन के लिए, है ना। तो अब बिल्कुल भी मक्कारी नहीं और बिल्कुल टेंशन भी नहीं, बस छोटे छोटे टारगेट बनाओ। जैसे फॉर एग्जांपल एक दिन ले लिया मैथ्स में मेंसुरेशन, सेम डे आपने स्पॉटिंग एरर्स ले लिया इंग्लिश में, उस तरह से साथ साथ सारी चीजें कंप्लीट कर ली, दूसरा उठा लिया। मतलब हमें जितना ज्यादा टाइम हो सके खुद के साथ सेल्फ स्टडी में बिताना है, ठीक है।
छोटे छोटे टारगेट बनाकर और प्रॉपर प्लानिंग हर चीज में। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पहले, जो कि मैंने आपको बता दिए। सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट इंग्लिश, मैथ्स, है ना। इन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स के बाद वो टॉपिक्स जो कि आपको जनरल नॉलेज के सब्जेक्ट में ज्यादा आते, जनरल नॉलेज के पेपर में जिन सब्जेक्ट से ज्यादा आते वहां से उठाओ फटाक से। आपने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाया, याद रखना पी वाई क्यू एस तो हमारे यहां बैठा होना चाहिए। अगर आप पिछले 10 साल के क्वेश्चन लगा रहे हो तो 10 साल से लगाते लगाते जब आप एक साल तक आए तब आपके दिमाग में रहना चाहिए कि साइकोलॉजी क्या थी एग्जामिनर की, उसने किस तरह से क्वेश्चन की लैंग्वेज बदली, किस तरह से क्वेश्चंस बदल दिए, उन सारी चीजों के ऊपर भी ध्यान देना। मॉक टेस्ट बढ़िया चीज, एक मतलब आपको आपकी बॉडी की बायोलॉजी को तैयार कर देती एग्जाम देने के लिए। लगाइए मॉक टेस्ट, जहां से आपको मिल जाए, जितने मिल जाए मॉक टेस्ट लगाना हमको, ठीक है। टीचिंग टेक्निक, एक टेक्निक होती है। टेक्निक क्या होती है कि जैसे कोई टॉपिक है, सपोज करो मैं बताता हूं कोरियोलिस फोर्स, है ना। कोरियोलिस फोर्स का ऐसा होता है कि बेसिकली हम हमारे दिमाग में रखते हैं, बट हम उसको रखते हैं और दूसरा सब्जेक्ट उठा, उठाते इतने वो भूल जाते हैं। आप उसे किसी को समझाओ, ये इतने प्यारे टॉपिक हैं, इन टॉपिक्स को जब आप किसी को समझाओगे ना तो समझाते वक्त आपके माइंड के अंदर दस नए सवाल उठेंगे, वो दस नए सवाल का जवाब हम देंगे। सामने खड़े आज तक आपको मना भी नहीं किया। आप क्वेश्चन आप पढ़ो पढ़ाते हुए, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप सब कुछ छोड़ दो, बट जो भी आपके पास में रहे, जो टॉपिक आपको परेशान कर रहा है बट इंपॉर्टेंट भी है, उसको टीचिंग टेक्निक से आप कर सकते हो, दूसरों को समझा के एक्सप्लेन करने के साथ साथ आप उसको कर सकते हो, ठीक है। पोमोडोरो टेक्निक के बारे में मैंने आपको बता दिया कि पहले क्या करो, आप डिसाइड कर लो, है ना। 25 मिनट पढ़ो, 5 मिनट का आराम, 25 मिनट पढ़ो, 5 मिनट का आराम, 25 मिनट पढ़ो, 5 मिनट का आराम, ठीक है। आपका आराम भी होता रहेगा, आपकी पढ़ाई भी होती रहेगी, आप थकोगे भी नहीं, बैलेंस भी रहेगा और चीजें लर्न भी होती रहेगी। और जब आप इस तरह की चीजें चार बार कर लो तो फिर पांचवी बार में क्या करो, कुछ 15-20 मिनट का आराम ले लो, है ना। इस तरह से आप करोगे ना डेफिनेटली बेटा, ये कुछ साइंटिफिक तरीके हैं पढ़ने के, है ना। आप इनके थ्रू जाओगे ना तो आपको कोई नहीं रोक सकता, बहुत अच्छी से आप बहुत कुछ कवर कर लोगे। बस एक चीज याद रहे, हमें बिल्कुल बिल्कुल भी डरना नहीं है, है ना। शांत रह करके अच्छी से तैयारी करना है, ठीक है। तो जितना भी था, जो भी था आप लोगों के लिए, मैंने सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आप लोगों को बता दिए। देखो एग्जाम सर पर है, नोटिफिकेशन भी आ गया था, वो भी हो गया, सारे एक्साइटमेंट दुनिया भर की सारी चीजों को रोक दो, एटलीस्ट 21 अप्रैल तक के लिए रोक दो, वो पूरा का पूरा फोकस कहाँ लगा दो, पढ़ाई के ऊपर। जितना ज्यादा बेटा मेहनत आज करोगे ना, उतना ब्राइट फ्यूचर आपका आगे होगा। आपको आर्म्ड फोर्स ज्वाइन करना है, हर चीज आपको मिलेगी, आपका रुतबा, आपकी देशभक्ति, आपका पेट्रियटिज्म, सब कुछ कायम रहेगा अगर आपने अच्छी से पढ़ाई कर ली तो, है ना। हर चीज को एक बैलेंस फॉर्म में लेकर के चलो।
है ना। अगर किसी से बात करना तो लिमिटेड वक्त के लिए, ज्यादा वक्त नहीं देना, ज्यादा वक्त हमारी पढ़ाई को देना, क्योंकि अल्टीमेट प्रायोरिटी हमारे लिए क्या है, हमारी पढ़ाई। अभी कर लोगे ना बेटा, सच में बोल रहा हूं, लाइफ सुधर जाओगी। और देखो अब आप छोटे बच्चे रहे भी नहीं कि आपको कोई तरीका बताऊं, कोई अलग चीजें कहूं कि आप ये सुन के मोटिवेट हो जाओ, आप वो सुन के। ये टाइम आ गया है आपका। सिंपल सी बात यह है, हमारे साथ करो या मरो का सीन हो चुका है। जो क्विट इंडिया मूवमेंट था ना अंग्रेजों को भगाने के लिए, एकदम वैसा करो या मरो वाली कंडीशन हो गई। अब हमें करना है मतलब करना है, ठीक है। हम जा रहे हैं, बिल्कुल हमें कोई डर नहीं है, हमारा होगा या नहीं होगा that is a different thing, but अगर आज हम मेहनत बहुत ज्यादा करेंगे ना तो वो होगा या नहीं होगा ठीक है। अगर हम मेहनत करेंगे ही नहीं तो होगा जैसी चीज सोचने का तो कोई मतलब ही नहीं है। आप मेहनत करो, दिल से मेहनत करो, सच बोल रहा हूं, दिल से मेहनत करो, डेफिनेटली सिलेक्शन होगा बेटा। पूरी टीम आपके साथ है, मैं आपके साथ हूं। आप जब चाहो जैसे लो फील करो, आपका भाई आप कनेक्ट कर सकते हो। बस आप एक अश्योरिटी ले लो, आप बहुत बहुत अच्छे से पढ़ाई करो। And all the very best my dear student. अपना ध्यान रखना। जय हिंद एंड जय भारत।